हालो फ्रेंड्स आज मैं जो आपको मुवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ या एक साइकोलोजीकल थ्रीलर प्लस मर्डर मिस्ट्री है आज के मुवी का नाम स्पाइडर फोरेस्ट जो 2004 की एक कोरियन मुवी है इस मुवी के बारे में बहुत सारे लोग को पता नहीं है पर अगर पता चला तो हल्यूड के बहुत सारे बेस्ट मुवी को ये पीछे छोड़ देगी मूवे में आपको लग सकता है कि हो कहा रहा है पर लास्ट में सब चीजे में आपको explain करूँगा तो चलिए इस complex मूवे को explain करना start करते है मूवे start होती है और हमारा main character जिसका नाम है क्यांग ये जंगल से जाता हुआ में दिखता है इसी जंगल का नाम spider forest है जंगल में एक घर होता है जिसके पास वाता है यहाँ दर्वाजा खोल कर देखता है तो एक आदमी का वहां murder हो चुका होता है ये बहुत ही डर जाता है इसे को जावा जाती है और ये अंदर जला जाता है अंदर जाने के बाद एक औरत का भी murder हो चुका होता है इस औरत को जानता है यह हमारी औरिंग में इन क्यरक्टर है इसका नाम आता है सुयंग सुयंग कहती है कि उसे डर लग रहा है उसे सब जगा spider दिखाई दे रहे होते है कैंग जब खिड़की में देखने के लिए जाता है तो वहाँ कोई था जो अब भाग रहा है यहाँ पर कैंग को murder weapon भी मिलता है कैंग इसके पीछे भागते भागते जाता है पर यह आदमी कैंग को ही जखमी कर देता है कैंग बेहोश हो चुका था पर थोड़े टाइम बात वो फिर से होश में आ जाता है यह आगे चलती चलते रोड के टरनल तक आ जाता है यहाँ पर फिर से उसे वही आदमी दीखता है यह उसके पास जाना जाता है पर इस टरनल में एक काड़ी आकर उसे ठोक देती है अब यह एक्सिटन किसी ने रिपोर्ट कर वाया था और कैंग होस्पिटल में है इस पर सरजरी वेगरा होती है और यह अनकॉंशिस होता है थोड़ा टाइम गुजर जाने के बाद यह फिर से होश में आ जाता है डॉक्टर इसके पास पोचते है और इसे सवाल पुछने लग जाते है कैंग के वाइफ के फोटो उसके पॉकिट में थी उसके बारे में पूछते है कैंग सिर्फ एकी चीज़ बोल रहा होता है कि वहाँ सब लोग मरकर पड़े हुए है वो इसे स्पाइडर फोरेस्ट जाना पड़ेगा वो पुलिस को कॉल करने के लिए बोल रहा होता है कैंग के एक अच्छा फ्रेंड होता है जिसका नाम होता है किम इस मुवे में भी फिर से किम नाम आ ही गया किम पुलिस ओफिसर है तो कैंग से मिलने के लिए आता है कैंग फिर से spider forest के बारे में कहता है और वहाँ dead bodies है इसे उसे बता देता है कैंग धुनला धुनला बोलता है कि मैं realize कर रहा हूँ कि वो मैं ही था इस statement का meaning आपको अभी पता नहीं चलेगा पर last में सब कुछ clear हो जाएगा इस murder scene को देखकर इन्हें पता जलता है कि यह जो bodies है यह बहुत दिनों से यहाँ थी हमने अभी-भी murder scene पर कैंग को देखा था तो यह कैसे possible हो सकता है अब next scene में हमें दिखता है कैंग hospital से उट जाता है और वो अपने घर तक आ जाता है यह बहुत ही injured है उसकी wife भी उटकर आ जाती है सुजिन कैंग से कहती है कि इतना work तुम क्यों कर रहे हो कैंग कहता है कि तुम्हारे show के लिए में आना जाता हो सुजिन का show foreign में होता है और वो काम करकर जल्दी से वहाँ पोशना जाता है सुजिन भी बहुत मेंनद ले रहे होती है यह उससे पुछती है यह रात में ऐसे उटकर क्यों तुम बेठे हो कैंग कहता है कि मुझे बहुत बुरा सपना आया था यह शोप करने के लिए तुम गई पर बीच में ही तुम्हारा plane crash हो गया इसकी वाइब बहुत ही डिस्टब हो जाती है कैंग उसे पुछता है वो कहती है कि यह सबना नहीं था यह सच मुझ है इस अजीब से सीन के बाद कैंग की वाइब मर चुकी है और एक office के party में कैंग हमें दिखाई देता है कैंग दुखी है तो उसे बहुत बुरा लगता है यह दोनों गम में है तो उसके पास आकर बैठ जाती है उसे पुछती है क्या तु मुझे जानते हो इसके बाद कैंग यहाँ से उटकर चला जाता है यह बहुत ही ड्रंक है तो घर नहीं जा सकत तो बार के बाहर ही बैटता है, पार्टी जब खतम हो जाती है, तो सुयंग उसके पास आती है, उसे उसके घर ले कर जाती है, कैंग फिर हमसे खहता है, मैं उससे पहले कभी मिला नहीं था, पर उसके साथ मुझे बहुत ही comfortable लगा, उसके बाद बहुत सारी राते मैं उसके होती है इन दोनों को एक दूसरे की आदत हो गई अब एक साल गुजर चुका था ये दोनों एक दूसरे के साथ ही रहने लग गए कैंग कभी भी अपने काम में जादा सिंसेर नहीं था वो एक टिवी शो पर काम कर रहा था उसकी एडिटिंग उसने कंप्लीट नहीं की थी इसने ये सब चैनल पर डाल दिया और जब चल रहा था तभी एडिटिंग कर रहा था इसकी वज़े से अपने बॉस के साथ ये ट्रबल में आ चुका है कैंग का बॉस उसे कहता है कि अगले शो में तुम नहीं होंगे एक लास्ट शो कैंग को करना है औ लटकी का फोटोग्राफि का स्टूडियो है कैंग इस लड़की को कहता है कि स्पाइडर फोरेस्ट के बारे में मैंने बहुत सारी चीजे सुनी है, मुझे तुम अपना सिर्फ एक्स्प्रियंस बताना, इस लड़की के साथ वो बाच्चित करता है और अपने लिए पासवर्ड फोटो भी निकाल लेता है, इस लड़की को कह कर जाता है कि उसके स्टोरी लेने के लिए ये कल फिर वापस आएगा, ये लड़ मिलने वाली है एक जगा पर क्यांग रुखता है, और सुयंग की कार भी वहाँ जाती है, ये इसका पीछा करता है कि कहा जा रही है, एक घर के पास क्यांग पोझता है, अंदर जग कर जो बो देखता है तो यहाँ सुयंग और उसका बॉस ये दोनों होते हैं, यदि कि सुय के बीचे पढ़ जाता है यह पीछा करते हुए ही एक पल उसे जंगल में डेजी भी दिखती है यह किसी को ढूनने ही पाता है डिस्पॉंटेड होकर गाड़े में बैठ जाता है यहाँ पर एक स्पाइडर उसे काट लेता है फिर से प्रेजेंट दिखाया जाता है और यह जो सकती हो stranger ने उसे photos का रोल दिया है वो उसे develop करना चाता है डेजी उसे सब को समझाती है जब कैंक स्टुडियो देख रहा होता है तो डेजी लड़के को अपने घर लेकर आए घर जाकर वो स्टोरेज में ही छुप गए इने कुछ आवाज आने लगए तो इस दोनों घर में देखने लगए मदर फादर इंडिमेट हो गए पर उसके बाद डेजी के फादर ने डेजी की मदर का खुन कर डाला इन दोनों ने भी कुछ आवाज की तो डेजी के फादर इन दोनों के बीचे लग गए यह लड़का भी भाग रहा था पर एक जगा वो टकरा गया और इससे बेवोश हो गया रात में जब यह लड़का उठा तो उसके पास यह लड़की आई इस लड़के का हाथ उसने पकड़ा पर खुद आसमान में फ्लोट होने लगए यानि कि लड़की मर चुकी थी इसके बाद लड़का इस शहर से बाहर निकल गया इस्टोरी खतम होती है और कैंग की तवियत और भी खराब हो जाती है कैंग वही सो जाता है और डेजी उससे हेल्प करती है यहा नीन में फिर से उसे अपनी मनी आता थोड़ी देर में वहार डेजी आ जाती है अब यह ठीक हो चुका है तो डेजी उसे बुछती है क्या हम खाना खानी के लिए कही बाहर जाया यह दोनों फिर रोपे में आ जाते है यह रोपे बीच में ही बन पड़ जाता है डेजी फिर इस फोरेस्ट को स्पाइड spirits को represent करते है जब भी कोई मरता है पर उसे प्यार करने वाला कोई नहीं होता तो यह सब souls directly spider में convert हो जाते है यह spirits कभी मरती नहीं और as a spiders ही जीती रहती है इन spirits को अगर कोई याद करता है तो उसके बाद ही यह free होती है इसके बाद डेजी और कैंग दोनों spider forest में आ जाते है कै गंग मरी हुई थी और उसके लाश उसे मिली थी यह सब चीजे कैंग अपने friend कीम को बता रहा होता है कैंग बहुत ही इंजूर्ड है तो यह बताते बताते ही उसके तवियत और भी खराब हो जाती है उसे फिर से hospital में ले जाता है ऑफिसर कीम सब चीजों की investigation करने लग जात पर बहुत दिनों से कोई भी रह नहीं रहा इसके बाद डेजी का पता निकालने के लिए कैंग डेजी के स्कूल में पहुच जाता है यह सब रेकॉर्ड से करा निकालते है टीचर कहते है कि जो वहाँ बुरा हुआ कैंग को लग रहा होता है कि डेजी के फादर ने उसे मार करते थे और अब यह कैंग का है डेजी ने हमें स्टोरी बताई थी जिसमें एक छोटा लड़का भी था वो लड़का कैंग ही है और डेजी के साथ ही यह पढ़ता था कैंग रात में घुमते घुमते फिर से उसी हाउस तक आ जाता है यह वहाँ देखता है कि उसकी जैसा ही देखने वाला एक आदमी वहाँ है कैंग को कुछ भी बिलिव नहीं होता यह कैंग खुदी है और उसे यह सब याद आ रहा है कैंग फिर घर के पास जाता है और उसे याद आता है कि यह वही था उसने वर्डर वेपन लिया था और सुयंग और उसके बोज को मार डाला था क कैंग फिर पच्टाव करने लग जाता है और घर में आकर बेट जाता है घर में अचनक से डेजी आ जाती है डेजी उसकी पास आकर बेट थी और पुछती है क्या अब तुम्हें सब कुछ याद आ गया है कैंग केता है मुझे सब कुछ ठीक कर देना था पर यह बहुत ही हा डूर ओपन करकर एक आदमी से तुम मिलोगे इसे मिलने के बाद तुम्हारे सब क्वेशन आंसर हो जाएंगे कैंग फिर अंदर जाता है और कार्स के टनल में ही पहुच जाता है मुवी के फरस्ट में हमने देखा था कैंग इंजोर हो चुका था और टनल में आ चुका था टनल में एक आदमी को उसने दिखा, उसके पीछे वो भाग रहा था, ये आदमी उसके खुद की ही कौपी थी, ये उसके पीछे गया, पर जाते हुए ही उसका एक्सिडन्ट हो गया, इसके बाद हम फिर से मुवी के फर्स में हमें जो दिखा था, यही देखते हैं, टैंक का सौल करने ही कोशिश हो कर रहा था, उसे याद नहीं था कि सौयंग को उसने ही मारा है, इसे सौल करते वक्त यह पूरी मुवी चली है, अब हम फिर से मुवी में जो सब सीन्स हुए है, यह सब कुछ देखेंगे, मुवी के फर्स में उसे सौयंग की बोड़ी मिल गए, और वही उसे मर्डर सीन पर दिखा कि वहाँ कोई है, इस आदमी की पीछे हो भागा, पर इसी आदमी ने उसे इंजोर कर दिया, भागते भागते टनल में आ गया, पर एक गाड़ी ने उसे टकरा दिया, इस गाड़ी को अगर हम देखेंगे, तो यह गाड़ी उसकी ही है, जिस आदमी को उसने देखा था, यह वही था, इस सीना में समझाता है कि कैंग को बहुत ही बुरा लगा था, इसी वज़े से उसने खुदकुशी कर ली थी, इसके बाद में जो सब चल रहा था, यह सब उसका सबकॉंशियस था, कैंग हॉस्पिटल से घर पर आ गया था, अपनी सुयंग को प्रपोस किया, पर वो हा ना कुछ भी कहने रही थी, उसे जो सब मिस्ट्रियस आदमी के कॉल हा रहे थे, यह उसका खुद का सबकॉंशियस था, जो उससे बता रहा था, कि सुयंग पर उसे बिलीव नहीं करना चाहिए, सुयंग के साथ कुछ ना कुछ तो यही चीज वो फाइंड आउट करने के लिए फॉरेस्ट में गया था, मूवे में हमने देखा है कि वो डेजी से मिलता है, डेजी उसके बचपन की फ्रेंड थी, जो मर चुकी थी, कैंग को लगता है कि डेजी से किसी ने भी प्यार नहीं किया है, इसी वज़े से डेजी की कैंग की ही स्टोरी थी, कैंग जब छोटा था तो उसके फादर को छोड़ कर उसकी मदर चली गई थी, उसका किसी और आदमे के साथ चक्कर था, इसलिए वो चली गई, इसके बाद उसके फादर ने कवी उसकी मदर से संबन नहीं रखे थे, यही वो स्टोरी रिपेजन कर कैंग के फादर ने उसकी मदर का मर्डर कर दिया, यानि कि कभी भी उसके साथ उन्होंने संबन नहीं रखे और कैंग को भी उसके मदर से मिलने नहीं दिया, यह एक सिंबॉलिक स्टोरी थी, यह अपनी मदर को भी हेट करता है, और जिससे वो पैर करता है, यानि कि सुयंग उसके बॉस के साथ ही सो रही थी तो उसे बहुत ही चीटेड मेहसुस हुआ वो अपने बॉस को भी हेट करता था इसे वज़े से सुयंग और अपने बॉस को इन दोनों को उसने मार डाला अपने सबकॉंशेस में ही इस केस को सौल करने की कोशिश कर रहा था लास में याद करते-कарते उसे सबकुश समझ में आ गया कैंक को बहुत ही बुरा लगा कि उसने मर्डर कर डाला है मुवे के लास में हमने देखा है कि डेजी उसे बताती है कि वो अभी भी इस सबको ठीक कर सकता है यह उसका सबकॉंशेस ही उसे बता रहा था यह उससे कह रहा था कि अगर उसने सुसाइट कर ली तो सबकुछ ठीक हो जाएगा यही कैंग ने किया था पर सुसाइट करने के अडर्म में यह बज गया हॉस्पिटल में इस पर सरजर्य विगरा हुई और जब अनकॉंशेस था यह सब चीज़े वो याद कर रहा था सबकुछ उसे याद आ चुका है तो यही यह मूवी एंड हो जाती है यह बहुत ही कॉंपलेक्स मूवी थी और इसमें सबकुछ इंडेंशनल था अब आपको इस मूवी का सब कुछ सस्पेंस पता चल चुका है आप फिर से इस वीडियो को देख सकते है और सब कुछ चीज़े आपको अब समझ में आएगी अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज एसी लाता रहता हो तो प्लीज चानल को सब्स्राइब कर दीजे और बेल नोटिफिशन आइकन दबने में मत भूलिए फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये